नमस्कार दोस्तों, RC study में आपका स्वागत है। आज हम लोग अध्ययन करेंगे चुंबकीय बल रेखाओं के गुण। चुंबकीय बल रेखाओं के मुख्य गुण निम्नलिखित हैं, जिसमें से जो पहला है, चुंबकीय बल रेखाएं वक्र रेखाएं होती हैं। जैसे यहाँ पर फिगर में एक हम चुंबक लिए हैं, चुंबक में यह उत्तरी ध्रुव है और यह दक्षिणी ध्रुव है, जिसमें से जो चुंबकीय बल रेखाएं हैं उत्तरी ध्रुव से निकलकर दक्षिणी ध्रुव की तरफ जा रही हैं, और जब यह दक्षिणी ध्रुव की तरफ जा रही हैं तो यह एक वक्र रेखा बना रही हैं जो यानी चारों तरफ से बंद है, यहाँ से क्या है, बंद है। तो इस प्रकार जो होती हैं चुंबकीय बल रेखाएं एक वक्र रेखाएं बनाती हैं। फिर उसी प्रकार दूसरा जो है इसमें कि यह एक दूसरे को कभी प्रतिच्छेद नहीं करती हैं। जैसे फिगर में यहाँ पर जो है यह आपस में आकर मिल रही हैं, लेकिन एक दूसरे को कभी काटती नहीं है, ऊपर नीचे से होकर यानी गुजर जाती हैं, लेकिन ये कभी एक दूसरे को काटती नहीं है। फिर उसी प्रकार तीसरा जो है, किसी भी चुंबक की वक्र रेखाएं उत्तरी ध्रुव से निकलकर दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती हैं, लेकिन बाहर से। जैसे यहाँ पर फिगर में बाहर से जो है बल रेखाएं उत्तरी ध्रुव से निकलकर दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती हैं और अंदर से दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की तरफ जाती हैं। फिर उसी प्रकार जो है अगला जो है चौथा कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में बल रेखाएं परस्पर समांतर व बराबर दूरियों पर होती हैं। जैसे यहाँ पर फिगर में यह जो बल रेखाएं हैं दोनों एक समान है। फिर उसी प्रकार जो है यानी पांचवा, तो चुंबक के ध्रुवों के समीप जहाँ चुंबकीय क्षेत्र प्रबल होता है वहाँ चुंबकीय बल रेखाएं पास-पास होती हैं तथा ध्रुवों से दूर जाने पर चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता घटती है। जैसे यानी चुंबक के ध्रुवों पर यानी जो चुंबक का ध्रुव होता है वहाँ पर यानी सबसे ज़्यादा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा चुंबकीय बल रेखाएं हैं, इसलिए यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा चुंबक की तीव्रता जो होती है ध्रुवों पर सबसे ज़्यादा होती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ध्रुवों पर सबसे अधिक बल रेखाएं होती हैं, लेकिन पास-पास होती हैं, और जैसे जैसे हम मध्य में जाएंगे तो यह बल रेखाएं जो होती हैं दूर होती जाती हैं, इसीलिए यानी मध्य में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो होती है वह कम लगती है।